बिना समझे पढ़ना जैसे एवरेस्ट चढ़ना।
अकेले जंग लड़ना I can't take it.
मजा आएगा तो समझ आएगा।
चाइनीज पेंटिंग में एक और पेंटिंग होती है जो फोल्ड होती है और जैसे जैसे आप इस पेंटिंग को हॉरिजॉन्टली खोलेंगे तो आपको डिफरेंट डिफरेंट सीन देखने को मिल जाते हैं और उसी सीक्वेंस में आप उस पेंटिंग में बने सीन को इमेजिन भी करते हैं। तो जो व्यूअर्स हैं, जो चाइनीज पेंटिंग को देख रहे हैं, उन्हें एक्टिव रहने की ज़रूरत है फिजिकली और मेंटली। तो जो चाइनीज पेंटर हैं वो ये नहीं चाहते कि हम सब उसके आंखों से देखें, यानी उस पेंटर की आंखों से देखें। वो बस ये चाहते हैं कि हम उनके दिमाग में घुस जाएं और जो पेंटर इमेजिन कर रहा है वो हम भी इमेजिन करें। चाइनीज पेंटिंग स्पिरिचुअल होती है और एक कंसेप्चुअल स्पेस क्रिएट करता है, यानी पेंटर वो चीज़ नहीं बनाता जो वो देख रहा है, पेंटर वो चीज़ बनाता है जो उसका माइंड इमेजिन कर रहा है। तो लैंडस्केप को चाइनीज में कहते हैं सेंसुई, जिसका मतलब होता है माउंटेन वाटर। तो जो माउंटेन है उसे यांग कहते हैं और इसकी क्वालिटीज़ है कि ये वर्टिकल है, ये हेवन की तरफ फेस किया हुआ है। मतलब जब भी आप माउंटेन को देखेंगे तो वो हमेशा आसमान की तरफ ऊपर ही फेस किया रहता है। इट इज स्टेबल माउंटेन, एक ही प्लेस पे रहता है, मूव नहीं करता, वार्म होता है और ड्राई रहता है। तो यांग एक कंपोनेंट है डाओइस्ट का और सेकंड कंपोनेंट है वाटर, जिसे चाइनीज में यिन कहते हैं और इसकी क्वालिटीज होती है कि ये हॉरिजॉन्टल होता है, एक फ्लूइड होता है, मॉइस्ट रहता है, ठंडा रहता है and rest on the earth, हमेशा धरती पे रेस्ट करती हुई बहती है। यिन एक फेमिनिन एस्पेक्ट है इस यूनिवर्सल एनर्जी का और यांग मैस्कुलिन एस्पेक्ट है और दोनों जहां मिलते हैं वहीं डाओइज्म का फंडामेंटल नोशन है। लेकिन जहां पे यिन और यांग मिलते हैं उस एरिया को वॉइड कहा गया है, जो एक थर्ड एलिमेंट भी है। और इस चीज़ को हम देख सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं जब हम प्राणायाम योगा कर रहे हों। ब्रीद इन करते हैं, फिर सांस को रोकते हैं, फिर ब्रीद आउट करते हैं। तो जब हम सांस को रोकते हैं उस एरिया को वॉइड एरिया कहता है।
और यही वो एरिया है जिसे हम मेडिटेशन कहते हैं, किसी एक चीज़ पर ध्यान लगाते हैं। तो ये मिडिल वॉइड काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जो चाइनीज पेंटिंग में खाली स्पेस दिख रही है वो एरिया वॉइड को रिप्रेजेंट करता है। और यही वो एरिया है जहां व्यूअर अपने माइंड की इमेजिनेशन को यूज करता है और अपना ही सीन क्रिएट करता है अपने दिमाग का इमेजिनेशन पावर यूज करके। यिन और यांग जो दो यूनिवर्स के पोल हैं उसके बीच में मैन का, आदमी का एक फंडामेंटल रोल है, हम ह्यूमंस का एक फंडामेंटल रोल है। जो स्पेस है हेवन और अर्थ के बीच में, यानी माउंटेन और अर्थ के बीच में, इन दोनों के बीच मैन, हम ह्यूमन ही कनेक्शन फॉर्म करते हैं। तो राइटर बस यही लास्टली कहना चाहती हैं कि जो फ्रैंकोइस चिंग थे उन्होंने ये कहा था कि मैन, आदमी जो है वो क्या है, वो है the eyes of the landscape. मतलब वो आदमी ही है जो अपने माइंड इमेजिनेशन को यूज करके सीन को और भी सुंदर बना देता है। तो पोएट यही मैसेज दे रही हैं, हमें समझा रही हैं कि इस यूनिवर्स का बेसिक कंसेप्ट क्या है और इस कंसेप्ट में मैन का, ह्यूमन बीइंग का क्या रोल है। मतलब साफ है कि ह्यूमन बीइंग के ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इस दुनिया को अच्छे से देखे, क्योंकि जैसा वो सोचेगा वैसा ही ये दुनिया बनता जाएगा। तो हम सब की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस अर्थ को बचाने की, अच्छे सोच को डेवलप करके एक बेहतर दुनिया बनाने की। So student, this was the full detailed explanation of this chapter. I hope आप लोगों को पसंद आने के साथ-साथ समझ में भी आया होगा। अगर आपको इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा क्वेश्चन, सैंपल पेपर चाहिए तो आप ICSE CBSE notes application को डाउनलोड करना ना भूलें। Link is given in the video description. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो की एक्सप्लेनेशन में। Thank you.